नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी और Ptet exam 2020 के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बने हुए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। कसरे इल्म नाम से 4 दिसंबर 1978 में स्थापित संस्थान का वर्तमान नाम क्या है? तो मित्रों, कसरे इल्म नाम से 4 दिसंबर 1978 में स्थापित संस्थान का वर्तमान नाम है मौलाना अब्दुल कलाम आजाद अरबी फारसी शोध संस्थान। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये कहाँ पर स्थित है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया कि मौलाना अब्दुल कलाम आजाद अरबी फारसी शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है, तो याद रखना टोंक में। और कसरे इल्म का नाम कब परिवर्तित किया गया था? तो याद रखना उन्नीस सौ सत्तासी में परिवर्तित किया गया था। ये सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का अंडमान किस जिले को कहते हैं? राजस्थान का अंडमान कहते हैं मित्रों जैसलमेर को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। जैसलमेर को राजस्थान की स्वर्ण नगरी कहते हैं, हवेलियों का शहर कहते हैं, पीले पत्थरों का शहर कहते हैं, रेगिस्तान का गुलाब भी कहते हैं, झरोखों की नगरी, पंखों की नगरी, म्यूजियम सिटी, इन आदि उपनामों से जैसलमेर को जाना जाता है। तो आपको ये सभी के सभी उपनाम याद रखने हैं। प्री बीएसटीसी में खासकर उपनाम से रिलेटेड दो या तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, बागानों की भूमि किसका उपनाम है? बागानों की भूमि ये मित्रों उपनाम है श्री गंगानगर का। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, घग्गर नदी की कुल लंबाई कितनी है? राजस्थान की एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय नदी कौन सी है? घग्गर नदी। और इसकी जो कुल लंबाई है वो है चार सौ पैंसठ किलोमीटर। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। ये जो घग्गर नदी है इसे राजस्थान का शोक कहते हैं। यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, किस नदी को राजस्थान का शोक कहते हैं? तो याद रखना घग्गर नदी को। इसके कुछ अन्य नाम है जैसे नट नदी, मर्त नदी, सोतर नदी, लेटी हुई नदी। प्राचीन समय में इसे सरस्वती नदी भी कहा जाता था। इसका उद्गम होता है हिमाचल प्रदेश की शिवालिक पहाड़ियों से। और राजस्थान में प्रवेश कहाँ से करती है? टिब्बी तहसील हनुमानगढ़ से प्रवेश करती है। यह आपको ध्यान रखना है। और पाकिस्तान में ये हकरा के नाम से जानी जाती है। फोर्ट अब्बास तक जाती है पाकिस्तान के, तो वहां पर इसे हकरा कहते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुरा सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? जोधपुरा सभ्यता कहाँ स्थित है? यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखना जोधपुरा सभ्यता जयपुर में स्थित है। और ये किस नदी के किनारे विकसित हुई? साबी नदी के किनारे विकसित हुई। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। ये जो साबी नदी है मित्रों, इसका उद्गम कहाँ से होता है? सेवर की पहाड़ियां जयपुर से होता है, यह आपको ध्यान रखना है। और उत्तर दिशा में बहने वाली आंतरिक प्रवाह की एकमात्र नदी है साबी नदी, और अलवर जिले की ये प्रमुख नदी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस नदी को स्थानीय भाषा में वराह नदी के नाम से भी जाना जाता है? कौन सी नदी को स्थानीय भाषा में वराह नदी के नाम से भी जाना जाता है? तो रूपारेल नदी को वराह नदी के नाम से जाना जाता है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। रूपारेल नदी का उद्गम होता है उदयनाथ पहाड़ी, थानागाजी तहसील अलवर से, और ये विलुप्त होती है भरतपुर जिले में, यह आपको ध्यान रखना है। इसी नदी का अन्य नाम क्या है मित्रों? वराह नदी हो गया, और एक और नाम है इसका लसवारी नदी। लसवारी नदी किसका अन्य नाम है? रूपारेल नदी का। और मित्रों भरतपुर में इस नदी पर डिग महल, नोह सभ्यता, मोती झील बांध, सीकरी बांध स्थित है, तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, केसरी सिंह बारहठ के अनुसार जिस प्रकार पंजाब को लाला लाजपत राय पर और महाराष्ट्र को बाल गंगाधर तिलक पर गर्व है, उसी प्रकार राजस्थान को किस पर गर्व है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। पंजाब को लाला लाजपत राय पर, महाराष्ट्र को बाल गंगाधर तिलक पर, तो राजस्थान को गर्व है मित्रों राव गोपाल सिंह खरवा पर। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, 3 अप्रैल 1946 को राजस्थान के किस महान स्वतंत्रता सेनानी को जेल में जिंदा जला दिया गया? डेट याद रखना, 3 अप्रैल 1946 को राजस्थान के महान स्वतंत्रता सेनानी सागरमल गोपा को जेल में जिंदा जला दिया गया था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आजादी के दीवाने तथा जैसलमेर में गुंडाराज नामक पुस्तक किसने लिखी? तो मित्रों ये जो पुस्तकें हैं आजादी के दीवाने तथा जैसलमेर में गुंडाराज, सागरमल गोपा की प्रमुख पुस्तकें हैं। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, 19 जून 1942 को राजस्थान का कौन सा स्वतंत्रता सेनानी जेल में भूख हड़ताल व यातनाओं के कारण शहीद हुआ? यह भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। 19 जून 1942 को राजस्थान का कौन सा स्वतंत्रता सेनानी जेल में भूख हड़ताल व यातनाओं के कारण शहीद हुआ? तो याद रखना बाल मुकुंद बिसा। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी ज़्यादा से ज़्यादा फायदा मिल सके।
अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में फांसी का फंदा चूमने वाला पहला राजस्थानी कौन था? ये तो क्वेश्चन प्री बीएसटीसी एग्जाम में भी पूछा गया है। अठारह सौ स्वतंत्र अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में फांसी का फंदा चूमने वाला पहला राजस्थानी था अमरचंद भाटिया, जिसे राजस्थान का मंगल पांडे भी कहते हैं। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आंगी बाण नामक राजस्थानी समाचार पत्र किसने निकाला? आंगी बाण नामक राजस्थानी समाचार पत्र निकाला था मित्रों जयनारायण व्यास ने। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला खेजड़ली में कब आयोजित किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला खेजड़ली जोधपुर में आयोजित किया जाता है मित्रों भाद्रपद शुक्ल दशमी को। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, महावीर जी का प्रसिद्ध मेला कब लगता है? महावीर जी का जो प्रसिद्ध मेला है वो लगता है मित्रों चैत्र सुदी तेरस को, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चैत्र के शुक्ल पक्ष की तेरस को महावीर जी का प्रसिद्ध मेला लगता है करौली में। कहां पर लगता है? करौली में। और याद रखना ये जो महावीर जी का प्रसिद्ध मेला है ये जैन धर्म का सबसे बड़ा मेला है। अगला क्वेश्चन है, आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने अंग्रेजों के समक्ष कहां पर समर्पण किया था? आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने अंग्रेजों के समक्ष नीमच में समर्पण किया था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं मिलती है? बताइए मित्रों, इनमें से कौन से जिले की सीमा पाकिस्तान के साथ नहीं लगती है? तो मित्रों हनुमानगढ़ की सीमा पाकिस्तान के साथ नहीं लगती है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। पाकिस्तान के साथ राजस्थान के चार जिले सीमा बनाती हैं और जो कुल लंबाई है वो है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, ये आपको ध्यान रखना है। कौन कौन से चार जिले सीमा बनाते हैं? श्री गंगानगर बनाता है दो सौ दस किलोमीटर, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद मित्रों बीकानेर, बीकानेर एक सौ अड़सठ किलोमीटर। फिर बात करें जैसलमेर, जैसलमेर बनाता है चार सौ चौंसठ किलोमीटर। और चौथा जिला है बाड़मेर, बाड़मेर बनाता है दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर। टोटल कितनी है? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, मारवाड़ का अमृत सरोवर कौन सा बांध कहलाता है? मारवाड़ का अमृत सरोवर यह कहलाता है मित्रों जवाई बांध। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। आपसे एक क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि जवाई बांध कहां पर स्थित है, तो याद रखना जवाई बांध है ये स्थित है सुमेरपुर पाली में। कहां पर स्थित है? सुमेरपुर पाली में जवाई बांध स्थित है। और इस बांध की नींव रखी थी महाराजा उमेद सिंह ने, कब? तेरह मई उन्नीस सौ छियालीस को। और इसका निर्माण करने वाले इंजीनियर थे एडगर व फर्ग्यूसन, एडगर व फर्ग्यूसन, ये भी आपको ध्यान रखना है।
और एक ये भी फैक्ट याद रखना, जवाई बांध है यह पश्चिमी राजस्थान का जल भंडारण की क्षमता की दृष्टि से सबसे बड़ा बांध है। अगला क्वेश्चन है, माखुपुरा औद्योगिक क्षेत्र किस जिले में स्थित है? माखुपुरा औद्योगिक क्षेत्र मित्रों अजमेर जिले में स्थित है। इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, बूंदी कोटा व झालावाड़ में बोली जाने वाली बोली कौन सी है? तो मित्रों बूंदी कोटा झालावाड़ में बोली जाती है हाड़ौती। इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरण किसे कहते हैं? आरण कहते हैं मित्रों लुहार की भट्टी को। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो राजस्थान का जो प्रथम जैविक उद्यान है यह विकसित किया जा रहा है नाहरगढ़ में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ स्थित है? बताइए मित्रों, यह भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। विश्व का सबसे बड़ा जो सोलर पार्क है वो जोधपुर में स्थित है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगर गांव का नाम पूछे तो याद रखना बड़ला गांव जोधपुर में विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क है स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा रिहायशी महल उमेद भवन कहाँ स्थित है? उमेद भवन ये स्थित है मित्रों जोधपुर में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चौबीसवां क्वेश्चन है, सड़कों का न्यूनतम घनत्व वाला जिला कौन सा है? सड़कों का न्यूनतम घनत्व वाला जिला तो जैसलमेर है मित्रों। इसका ऑप्शन ए राइट है। न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला भी जैसलमेर है और न्यूनतम पशु घनत्व वाला जिला भी जैसलमेर में, और सबसे कम बारिश भी जैसलमेर में ही होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो जैसलमेर सबसे बड़ा जिला है। इसका क्षेत्रफल है अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम गांवों वाला जिला कौन सा है? बताइए मित्रों, सबसे कम गांवों वाला जिला कौन सा है? तो याद रखना सिरोही जो गांव है ये सबसे कम गांवों वाला जिला है। सर्वाधिक गांवों वाला जिला तो याद रखना श्री गंगानगर सर्वाधिक गांवों वाला जिला है। अगला क्वेश्चन है, गुड़ियों का संग्रहालय कहाँ स्थित है? गुड्डियों का जो संग्रहालय है मित्रों ये स्थित है जयपुर में। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, गजनेर अभयारण्य कहाँ स्थित है? गजनेर अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो मित्रों गजनेर अभयारण्य स्थित है बीकानेर में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। ये जो गजनेर अभयारण्य मित्रों ये बटबड़ पक्षी के लिए फेमस है, बटबड़ पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। और ये जो बटबड़ पक्षी है इसका वैज्ञानिक नाम है इंपीरियल सैंडगाउन, इंपीरियल सैंडगाउन, ये आपको ध्यान रखना है।
इंपीरियल सैंड गाउन, ये याद आपको रखना क्योंकि एग्जाम में पूछा गया है। गजनेर झील भी इसी अभयारण्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, वीर भारत सभा का गठन किसने किया था? वीर भारत सभा का गठन किया था मित्रों विजय सिंह पथिक ने। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, विजय सिंह पथिक, जिनका मूल नाम भूप सिंह था, भूप सिंह। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के सुप्रसिद्ध और यशस्वी नेता अर्जुन लाल सेठी ने किसको राजस्थान का शेर कहकर सम्मानित किया है? तो मित्रों राजस्थान के सुप्रसिद्ध और यशस्वी नेता अर्जुन लाल सेठी ने राजस्थान का शेर कहा है विजय सिंह पथिक को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, विजय सिंह पथिक जी ने 1921 ईस्वी में अजमेर से किस समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किया? तो 1921 ईस्वी में अजमेर से नवीन राजस्थान समाचार पत्र का प्रारंभ किया था किसने? विजय सिंह पथिक ने। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा कृष्ण मृग अभयारण्य कहाँ स्थित है? एशिया का सबसे बड़ा कृष्ण मृग अभयारण्य चूरू में स्थित है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। स्थान का नाम पूछे तो याद रखना ताल छापर अभयारण्य, ताल छापर चूरू में स्थित है और ये काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ पर एक घास पाई जाती है मोथिया घास, जिसे काले हिरण बहुत ही पसंद करते हैं। और ताल छापर झील भी इसी अभयारण्य में स्थित है, यह भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, चरी नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना कौन है? तो मित्रों चरी नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है फलकूबाई। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्रांति व आजादी का पाठ पढ़ाने के लिए जयपुर में भारत की प्रथम राष्ट्रीय विद्यापीठ जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो मित्रों जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना की थी अर्जुन लाल सेठी ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, महेंद्र कुमार, मदन पराजय व पार्श्व यज्ञ आदि किन की प्रमुख कृतियां हैं? महेंद्र कुमार, मदन पराजय, पार्श्व यज्ञ, ये जो प्रमुख कृतियां मित्रों किसकी है? अर्जुन लाल सेठी की। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम सभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? बताइए मित्रों, ग्राम सभा की जो बैठक होती है इनकी अध्यक्षता कौन करता है? तो इनकी अध्यक्षता करता है सरपंच। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए छत्तीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में बर्डी कहाँ की प्रसिद्ध है? तो राजस्थान में बर्डी मित्रों जैसलमेर की प्रसिद्ध है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ऊन की बर्डी ये जैसलमेर की प्रसिद्ध है। सैंतीसवां क्वेश्चन है, बड़े देवता जी की हवेली भित्ति चित्र कहाँ स्थित है? बताइए मित्रों, बड़े देवता जी की हवेली भित्ति चित्र कहाँ स्थित है?
तो मित्रों ये स्थित है कोटा में, इसका ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है, रामपुरिया हवेलियां कहाँ स्थित है? यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, रामपुरिया हवेलियां ये मित्रों बीकानेर में स्थित है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, सांचौर का प्राचीन नाम क्या था? सांचौर का जो प्राचीन नाम था वो था मित्रों सत्यपुर। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। सांचौर इसे राजस्थान का पंजाब कहते हैं। यह क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखना, राजस्थान का पंजाब किसे कहते हैं? सांचौर को। और गोगा जी की ओल्डी कहाँ पर स्थित है? तो गोगा जी की ओल्डी स्थित है मित्रों सांचौर, ये भी आपको ध्यान रखना है। गोगा जी की ओल्डी सांचौर जालोर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य जून माह में किस जिले में लंबवत चमकता है? ध्यान देना, जून माह में लंबवत चमकता है मित्रों सूर्य बांसवाड़ा में। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। इकतालीसवां क्वेश्चन है, सेमिस किससे संबंधित है? सेमिस मित्रों संबंधित है माध्यमिक शिक्षा से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये जो सेमिस है मित्रों इसकी फुल फॉर्म है secondary education management and information system. Hindi में बात करें तो माध्यमिक शिक्षा प्रबंधन सूचना प्रणाली, ये इसकी फुल फॉर्म है और ये माध्यमिक शिक्षा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, जाखम नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो मित्रों जाखम नदी का जो उद्गम स्थल है वो है छोटी सादड़ी, जो कि प्रतापगढ़ में स्थित है। यहाँ पर है मित्रों भंवर माता की पहाड़ियां, भंवर माता की पहाड़ियां, यहीं से जाखम नदी का उद्गम होता है और आगे चलकर यह सोम नदी में मिल जाती है। यह भी आपको ध्यान रखना है। सोम, माही और जाखम त्रिवेणी संगम बनाती है, ये आपको पता है। और जाखम नदी है, इस पर मित्रों जाखम बांध स्थित है। जाखम बांध राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है जो कि प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रणकपुर का जैन मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो मित्रों रणकपुर का जो जैन मंदिर है यह मथाई नदी के तट पर स्थित। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चंद्रभागा पशु मेला कहाँ लगता है? तो मित्रों चंद्रभागा पशु मेला लगता है झालरापाटन में। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। झालरापाटन झालावाड़ में चंद्रभागा पशु मेला लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान विधानसभा की बैठकों की अध्यक्षता एवं कार्यवाही का संचालन कौन करता है? तो मित्रों राजस्थान विधानसभा की बैठकों की अध्यक्षता एवं कार्यवाही का संचालन करता है विधानसभा अध्यक्ष। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। और प्रेजेंट टाइम में विधानसभा अध्यक्ष कौन है? सीपी जोशी। ये आपको ध्यान रखना है। प्रेजेंट टाइम में विधानसभा अध्यक्ष है सीपी जोशी। और प्रथम अध्यक्ष कौन थे? प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे नरोत्तम लाल जोशी, जो कि झुंझुनू जिले से संबंधित थे।
अगला क्वेश्चन है, भैंसरोडगढ़ दुर्ग किस जिले में स्थित है? राजस्थान का वेलोर कहते हैं भैंसरोडगढ़ दुर्ग को, और ये स्थित है मित्रों चित्तौड़गढ़ में। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने के भंडार क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध आनंदपुर भूखिया का संबंध किस जिले से है? यह स्थल का नाम है मित्रों, स्थान का नाम आनंदपुर भूखिया, इसका संबंध है मित्रों बांसवाड़ा जिले से। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, सांवरिया सेठ का मंदिर चित्तौड़गढ़ के किस स्थान पर स्थित है? सांवरिया सेठ का जो मंदिर है मित्रों चित्तौड़गढ़ के मंडफिया स्थान पर स्थित है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, मंडफिया। चलिए अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने दारा शिकोह को किस किले में कैद करके रखा था? तो मित्रों दारा शिकोह ने को कैद करके रखा था किसने? औरंगजेब ने। किस किले में? कांकनवाड़ी किले में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। आज का अंतिम क्वेश्चन है, रमकड़ा उद्योग के लिए डूंगरपुर का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो मित्रों रमकड़ा उद्योग के लिए डूंगरपुर का गलियाकोट स्थान प्रसिद्ध है। इसका ऑप्शन ए राइट है। बोरा संप्रदाय की प्रधान पीठ भी यहीं पर स्थित है और ये रमकड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, गलियाकोट जो कि डूंगरपुर में स्थित है। तो मित्रों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और इन 50 क्वेश्चंस में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। और आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए अब बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से किसे मरुभूमि की कोकिला कहा जाता है? तो मित्रों मरुभूमि की कोकिला कहा जाता है अल्लाह जिला बाई को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको पुनः कहता हूँ क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है, लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन आपके सामने साथू गांव जालोर, पांचेच गांव जालोर, नगला जाज भरतपुर, तिलवाड़ा बाड़मेर। इस क्वेश्चन का जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।